तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने tablet को यूज़ करके online teaching वीडियो किस तरीके से बना सकते हो। ये वीडियो मेरे हर tutorial की तरह एकदम detail में होने वाली है, तो इस वीडियो को देखने के बाद में आपको online teaching के लिए वीडियो कैसे बनाई जाती है उसके ऊपर youtube पे कोई और वीडियो देखने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। मेरे हाथ में जो ये tablet है ये samsung galaxy tab S nine F E plus है। आप सैमसंग का कोई भी tablet teaching वीडियो के लिए यूज़ कर सकते हो, या फिर बाकी और कोई android tablet आपने गलती से ले लिया है, सैमसंग के अच्छे आते हैं इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ, तो वो भी आप यूज़ में ले सकते हो। ये मेथड सभी टैबलेट्स पे काम करेगा। tablet को काम में लेके online teaching वीडियो आप तीन तरीकों से बना सकते हो। तीन अलग-अलग तरीके जो आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको सुविधा अनुसार अच्छा लगता है उस तरीके को यूज़ करके आप अपनी वीडियोस बना सकते हो। आजकल टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई है, तो एक काम को करने के हजार तरीके होते हैं। मैं जो तरीका बता रहा हूँ वो मैं पर्सनली काम में लेता हूँ, लेकिन आप और भी कई तरीके होंगे दुनिया में जिनसे आप सेम काम कर सकते हो, लेकिन मुझे पर्सनली ईजिएस्ट वे काम में लेना पसंद है, तो वही मैं आपको बताने वाला हूँ। जो मैंने तीन तरीके बताए tablet से टीचिंग वीडियो बनाने के, उनमें फर्स्ट तरीका तो वो होगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको अपना tablet ही यूज़ करना है। अगर आपके पास tablet है, आपको और कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली वीडियोस बनाना tablet से चालू कर सकते हो। फर्स्ट मेथड में मैं वो चीज़ बताने वाला हूँ, वो कैसे आप करोगे। सेकंड जो मेथड बताऊंगा उसमें मैं बताऊंगा कि tablet के साथ आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, वो होगा कोई एक्सटर्नल माइक्रोफोन। या तो आप वायर वाला कोई माइक्रोफोन ले सकते हो, या फिर अभी जैसे मैंने यहाँ पे वायरलेस माइक्रोफोन लगाया हुआ है, ऐसे माइक्रोफोन भी मिलते हैं बाजार में जो कि हज़ार से लेकर चौदह सौ रुपये मिल जाते हैं, वो आप आराम से मंगा सकते हो। और tablet के टाइप सी यूएसबी में एक साइड कनेक्ट करके वायरलेसली दूसरा साइड अपने यहाँ कॉलर पर लगा के आराम से रिकॉर्ड कर सकते हो। तो वो दूसरा मेथड होने वाला टीचिंग वीडियो बनाने का। लिंक सारी चीज़ों के मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और तीसरा जो मेथड होगा वो बहुत एडवांस टाइप का मेथड होगा, जो कि आप नॉर्मली youtube पे बड़े-बड़े जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है उनके टीचर्स को पढ़ाते देखते हो। तो उस तीसरे एडवांस मेथड में हमें tablet के साथ कंप्यूटर की भी जरूरत पड़ेगी, उससे आप आराम से लाइव स्ट्रीम भी कर सकते हो, अपना फेस भी दिखा सकते हो और बाकी सारे काम भी कर सकते हो। अब बात करता हूँ मेरे पर्सनल ओपिनियन की, तो देखिए मेरे ख्याल से लाइव स्ट्रीम और फेस दिखाना टीचिंग के लिए कोई जरूरी नहीं है। आपने बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े टीचिंग चैनल देखे होंगे जो अपना फेस नहीं दिखाते, उसके बावजूद भी उनके बहुत सारे व्यूज आते हैं। जैसे एक स्टडी आईक्यू नाम से चैनल है, उसमें बहुत सारे टीचर अपना फेस कभी नहीं दिखाते, लेकिन उनके बहुत व्यूज आ रहे हैं, तो आप वो भी कर सकते हो। आप या तो फेसलेस टीचिंग चैनल बना सकते हो या फिर अपना फेस दिखाने के साथ टीचिंग चैनल बना सकते हो। अगर आपने ये tablet लिया है तो मैं तो आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको अपना टीचिंग चैनल बनाना चाहिए। अगर आपके पास राइटिंग सैमसंग का हो तो बहुत बढ़िया बात है, राइटिंग tablet है तो, क्योंकि इसमें आपका कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। आप ओनली tablet की ही मदद से डायरेक्टली चैनल पे सारा का सारा वीडियोस बना के डाल सकते हो। एडिशनल चीज लेने की आपको कोई जरूरत नहीं है। ये हमारा मेथड वन होने वाला है जो मैं अभी बताने वाला हूँ। आप चाहे पढ़ रहे हो चाहे आप पढ़ा रहे हो, हाउस वाइफ भी अगर आप हो, हाउस वाइफ जो है वो घर पे काम करने के बाद उनके पास बहुत टाइम बचता है, tablet आपके पास में, तो आप वहीं से अपनी online teaching जर्नी स्टार्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत उसमें होगी नहीं। और ये मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ कि आपका हो सकता है कोई बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी वेट कर रही हो, आप बहुत ज़्यादा चल जाओ, हो सकता है भविष्य में आपके लिए क्या लिखा हो किसी को नहीं पता, तो उसका आपको यूज़ करना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं अपने फर्स्ट मेथड की online teaching के, जो कि सिर्फ और सिर्फ tablet को काम में लेके होने वाला है।
इस चीज़ में आपको और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ tablet की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन tablet में आपको एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी, वो होगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग का सॉफ्टवेयर। अगर आप सैमसंग tablet काम में ले रहे हो तब वो सॉफ्टवेयर भी आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें इनबिल्ट ही आता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का सॉफ्टवेयर। यहाँ हम करने क्या वाले हैं, यहाँ पे हम अपने पीडीएफ को इस tablet के ऊपर ही पढ़ाने वाले हैं इस पेन की मदद से। और उसके अलावा आप और कुछ अलग से समझाना चाहते हो तो उसके लिए हम नोट्स ऐप काम में लेने वाले हैं और tablet के ही इंटरनल माइक्रोफोन को यूज़ करके हमारी ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे और tablet में ही वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर से वीडियो को एडिट करके लास्ट में पोस्ट करेंगे और tablet से ही उसका थंबनेल बनाएंगे। ये सारी की सारी चीज़ें सिर्फ और सिर्फ इस एक tablet से करेंगे, इसके अलावा किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये tablet आपका पूरा टीचिंग का स्टूडियो होने वाला है, लेकिन इसमें फेस नहीं दिखाया जाएगा। तो जो लोग अपना फेस नहीं दिखाना चाहते टीचिंग वीडियो बनाने के लिए, या फिर जो लोग स्टार्ट करना चाहते हैं, अपने आप को देखना चाहते हैं कि वो कितना कर सकते हैं टीचिंग वीडियो में, क्या-क्या कर सकते हैं, तो वो फेस नहीं दिखाना चाहते स्टार्टिंग में, तो उनके लिए बहुत बढ़िया ये वाला मेथड रहने वाला है। चलिए मैं अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू करता हूँ, आपको बताता हूँ कि आपको इसमें क्या-क्या करना पड़ेगा, कौन-कौन से सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी और कैसे आप सारे सिस्टम को सेटअप करोगे। मैं खुद इसमें अभी रिकॉर्डिंग चालू करके आपको एक वीडियो, डेमो वीडियो बना के भी दिखाऊंगा। हवा यहाँ पे चल रही है, मैं बाहर बैठा हूँ, आप पढ़ाना चाहोगे तो मैं उम्मीद करता हूँ आप अंदर बैठोगे या ऐसी जगह बैठोगे जहाँ पे हवा नहीं चलती, क्योंकि हवा में माइक्रोफोन बहुत बुरा साउंड प्रोड्यूस करता है। जब माइक्रोफोन में हवा जाती है तो बड़ा नॉइज़ प्रोड्यूस होता है। तो दोस्तों यूं आप शटर ओपन करके अपने tablet का ऊपर नोटिफिकेशन पैनल खोल के आपको स्क्रीन रिकॉर्डर का यहीं पे ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन में आपको नन, मीडिया और मीडिया एंड माइक, ये तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे जब आप स्टार्ट करोगे। अगर आप tablet पे पढ़ा रहे हो तो आपको मीडिया एंड माइक वाला ऑप्शन चूज करना है और स्टार्ट रिकॉर्डिंग पे आपको प्रेस कर देना है। अब इस मेथड के लिए जो मैं बताने वाला हूँ टीचिंग का, इसमें आपको दो ऐप्स की ज़रूरत पड़ेगी। एक ऐप आपके tablet में पहले से है, वो है सैमसंग नोट्स की ऐप, और दूसरी जो ऐप है वो होगी आपकी Xodo PDF reader. Xodo PDF reader आप प्ले स्टोर पे जाके आराम से डाउनलोड कर सकते हो। Let me show you Xodo PDF reader. ये प्ले स्टोर पे आप जाओगे और यहाँ पे जाके जब आप लिखोगे XODO तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा जोडो पीडीएफ रीडर। ये रहा PDF editor and PDF reader Xodo. ये बहुत बढ़िया पीडीएफ एडिटर और पीडीएफ रीडर है, आपको ये डाउनलोड करना है। फिर आपको करना क्या होगा, आपको एक साथ आपको जोडो पीडीएफ रीडर में तो वो चीज़ ओपन करनी है जिसमें आप पढ़ाना चाहते हैं, यानी जो आपका पीडीएफ है, या आप बुक से पढ़ा रहे हो या आपने कोई पीडीएफ बनाया उससे पढ़ा रहे हो, तो आपको वो जोडो पीडीएफ रीडर में ओपन करना होगा। जैसे मैंने एनसीईआरटी से अगर मैं पढ़ाना चाहता हूँ या फिर मैं कोई बुक से पढ़ाना चाहता हूँ, जैसे मैं लक्ष्मीकांत की बुक खोल लेता हूँ, तो मैंने लक्ष्मीकांत की एम लक्ष्मीकांत की बुक जो है ये अपनी जोडो पीडीएफ रीडर में खोल रखी है पहले से, आपको दिखाता हूँ। ये जोडो पीडीएफ रीडर आ गया और ये एम लक्ष्मीकांत की जो है बुक मैंने इसमें ओपन कर ली, ठीक है।
अभी एक साइड तो मैं जोड़ो पीडीएफ रीडर में अपनी बुक ओपन करके रखूंगा और दूसरी साइड जब मुझे इस बुक में कुछ एडिशनल समझाना होगा तो मैं अपने सैमसंग नोट्स को भी ओपन करके रखूंगा। तो सैमसंग नोट्स ओपन करने के लिए मैं नीचे से नोटिफिकेशन पैनल खोल के और वहाँ से भी सैमसंग नोट्स ओपन कर सकता हूँ, या फिर ये जो बटन दिया हुआ है मेरे एस पेन पे इसको दबा के रखूँगा, डबल ट्रिपल टैप करूँगा स्क्रीन पे तो सैमसंग नोट्स और ओपन हो जाएगा पॉपअप विंडो में। आप पॉपअप विंडो में सैमसंग नोट जब ओपन करते हो तो उसमें फ़ायदा ये होगा कि आप जैसे ही कुछ समझा दिया आपने, फिर ये वाला बटन दबाओगे तो यहाँ से ये मिनिमाइज हो जाएगा। पढ़ाने के लिए सिंपल सा काम आपको करना क्या है कि आपने बुक खोली हुई है, बुक में आप कुछ भी पढ़ा रहे हो, जैसे some members of the constituent assembly criticise the system of indirect election for the president. आपने ये समझा दिया कि भाई ये इनडायरेक्ट इलेक्शन जो प्रेसिडेंट का वो क्यों स्टार्ट किया गया और उसको क्यों क्रिटिसाइज़ किया गया। आप जो भी आपका सब्जेक्ट है तो आप, आपको ये समझाना है। आपने ये बुक में पढ़ लिया, अब आपको इसको एलेबोरेट करना है तो आप सैमसंग नोट्स पे क्लिक करोगे और फिर यहाँ पे आप अपने हिसाब से क्रिटिसाइज्ड वाई, क्यों क्रिटिसाइज़ किया गया, फिर आप उसको समझा सकते हो कि उसके तीन कारण थे, एक दो तीन, जो भी कारण थे वो समझा देना और उसके बाद में सारा काम आप यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हो। तो ये दो एप्लीकेशन रहेगी, ये आपकी नोट बोर्ड ऐप हो गई, सैमसंग नोट्स को आप अपने डिजिटल बोर्ड के रूप में काम में ले सकते हो समझाने के लिए, और पीडीएफ वाली में आप अपना पीडीएफ हाईलाइट कर करके और अंडरलाइन करके आप उसको समझा सकते हो। जोड़ो पीडीएफ रीडर आप जब डाउनलोड करोगे तो डायरेक्टली ये पेन जो है ना, एस पेन, ये ऐसे लाइन चलाने के लिए काम नहीं करेगा। इसमें आपको कुछ सेटिंग में जाकर चेंज करना होगा। जैसे जोड़ो पीडीएफ रीडर में आप पीडीएफ खोल लो तो आप यूँ क्लिक करोगे और सेटिंग पे, इस सेटिंग पे नहीं, यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करोगे और उसके बाद में सेटिंग पे क्लिक करोगे और फिर ऐप सेटिंग खोलोगे। ऐप सेटिंग खोलने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग में जाना होगा और फिर स्टाइलस ऑप्शन में जाना होगा और यहाँ पे देखो एक ऑप्शन दिया हुआ है स्टाइलस एज पेन, इस पे आपको क्लिक करना होगा। ये बंद रहता है, इसको चालू करोगे तो फिर आपका एस पेन जो है वो स्टाइलस के रूप में काम करने लग जाएगा। अगर आपकी लाइन मोटी आ रही है, स्टाइलस से जो लाइन ये खींच रही है ज़्यादा मोटी आ रही है, तो आपको करना क्या, एक बार क्लिक करना है, ऊपर व्यू लिखा हुआ आ रहा है यहाँ पे, इस व्यू को क्लिक करोगे, इसको एनोट, फिर एनोट पे क्लिक करना, ठीक है। उसके बाद पेन सेलेक्ट करना अपना, पेन कौन सा है, ये वाला, ये वाला पेन का आइकन है, पेन सेलेक्ट कर लिया और फिर यहाँ पे जाके आप पेन का कलर भी बदल सकते हो और उसकी साइज़ को भी छोटी या बड़ी कर सकते हो। मैंने एकदम एकदम स्मॉल साइज़ पे रखा हुआ है, वन पॉइंट पे, और मुझे यही ठीक लगता है पीडीएफ में। तो यहाँ पे आप पीडीएफ में अंडरलाइन और मार्किंग और छोटा मोटा कुछ लिखना चाहो ठीक है, यहाँ से लिख सकते हो। ज़्यादा आपको समझाना है तो ये सैमसंग नोट्स का पॉपअप है, इसको ओपन किया आपने और फिर यहाँ पे आप समझा सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप दो, दो ऐप्स को एक साथ स्टार्ट करके और अपना जो है पीडीएफ को पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हो, online coaching अपनी स्टार्ट कर सकते हो। दूसरी जो चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी, क्योंकि आप यहाँ पे एक्सटर्नल माइक काम में नहीं ले रहे, आप सिर्फ अपने tablet को काम में लेके पढ़ा रहे हो, तो और क्योंकि आपका वीडियो भी रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, एक तो होता है फेस कैम जिसमें आपका सामने से वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है तो आपका मूवमेंट एक बंध जाते हो आप कि हर कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जब आपका वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो रहा है तो आप कुछ भी कर सकते हो, सामने वाला आपको नहीं देख रहा है, सिर्फ आपके पीडीएफ और आपके पढ़ाने को और आपकी आवाज़ पर वो ध्यान दे रहा है। तो आप उसमें क्या कर सकते हो कि ये क्योंकि इंटरनल माइक्रोफोन है, अभी जो tablet की आवाज़ नहीं आ रही, अभी मेरे एक्सटर्नल माइक्रोफोन की आवाज़ आ रही है, मैं tablet की आवाज़ भी आपको सुनाऊंगा। तो ये जो है tablet का इंटरनल माइक्रोफोन है, इससे आप जितना दूर रहोगे उतनी बेकार आवाज़ रिकॉर्ड करेगा, उतनी घटिया आवाज़ रिकॉर्ड करेगा। तो आपको अगर आवाज़ अच्छी रिकॉर्ड करनी है अपनी, ताकि सुनने वाले को आवाज़ अच्छी लगे और वो आराम से पढ़ाई पे ध्यान दे सके, तो आपको आवाज़ को अच्छे से अच्छा रखना होगा। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप जब भी पढ़ाओ तो tablet को, एक तो आप अगर इसको किसी उस पर रख रहे हो, बेंच पर रख रहे हो पढ़ाने के लिए, तो आप उसके नीचे कोई कपड़ा बिछा लेना, क्योंकि अगर आपने, क्योंकि आवाज़ जो है वो tablet में रिकॉर्ड हो रही है और आप कपड़ा नहीं बिछाओगे तो ये अगर थोड़ा बहुत भी हिला तो उस स्क्रैच का आवाज़ बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड होगा साथ में, ठीक है। और दूसरी चीज़ आप क्या करना कि आप जितना पास में जा सको tablet के, जितना आप पास में जा सको उतना पास में जाने की कोशिश करना, उससे आपकी आवाज़ अच्छी रिकॉर्ड होगी, आवाज़ में रूम का इको कम आएगा, क्लियर और क्रिस्प आवाज़ रिकॉर्ड होगी। अभी मैं tablet की आवाज़ चालू करके आपको दिखाता हूँ। देखिए अगर मैंने इसको बड़ा किया हुआ है, ठीक है, मैंने दूर किया हुआ है इसको, और मैं लिखता हूँ यहाँ पे कि मैं समझा रहा हूँ यहाँ, एक तो मेरी आवाज़ हो गई ये जब मेरा tablet दूर था, और इसको मैं पास करके बोलता हूँ तो देखना ये tablet की आवाज़ आ रही है आपके पास। मैंने पास कर लिया, मैं बोल रहा हूँ मैं समझा रहा हूँ यहाँ, तो आप सुन पाओगे कि दोनों आवाज़ में बड़ा डिफरेंस है। अब फिर से मैंने एक्सटर्नल माइक्रोफोन की आवाज़ को स्टार्ट कर दिया। तो ये जो है, ये चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा जब आप सिर्फ और सिर्फ tablet को यूज़ करके अपनी वीडियोस को बना रहे हो कि एक तो tablet के नीचे अगर आप बेंच पे रख रहे हो तो नीचे कुछ बिछा लेना ताकि स्क्रैच की आवाज़ नहीं आए, दूसरा अपने मुंह को tablet के पास रखना, और तीसरा दो ऐप आपको काम में लेनी है, जोडो और उसके साथ में सैमसंग नोट्स। और सैमसंग नोट्स पे आप बोर्ड की तरफ समझा सकते हो और जोडो में आपको पीडीएफ खोल के अंडरलाइन हाईलाइट करके नॉर्मली वहाँ से पढ़ा सकते हो। ये तो हो गई हमारी रिकॉर्डिंग की बात। और रिकॉर्डिंग सैमसंग के tablet में इनबिल्ट आता है स्क्रीन रिकॉर्डर, वो रिकॉर्ड कर सकते हो आप। अभी हम रिकॉर्डिंग को रोक देंगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको जो है रिकॉर्डिंग करने के बाद में, रिकॉर्डिंग करने के बाद में आपको उसको एडिट करना है, क्योंकि हो सकता है आप बीच में कुछ गलत बोल दो जिसको आपको काटना होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना है और एक ऐप डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर पर जाके। मैं बता, स्टोर पर जाके आपको V N video editor download करना है, वी एन वीडियो एडिटर, ठीक है। इस ऐप में बिना कोई वाटरमार्क के आप आराम से अपनी वीडियोस को एडिट कर सकते हो। तो ये मैंने V N video editor download किया हुआ है और अभी हमने जो रिकॉर्डिंग की है, जो हमारी पढ़ाने की, जो आप पूरी रिकॉर्डिंग करोगे तो आपको प्लस के इस पर क्लिक करना है और उसके बाद में आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना होगा। न्यू प्रोजेक्ट यहाँ ऊपर लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करोगे, मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे देखिए ये न्यू प्रोजेक्ट लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो मैंने न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक किया और प्रोजेक्ट एडिट मीडिया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं वीडियो बेस्ड करूँगा, वीडियो बेस्ड सेव, ठीक है। अभी मैं अलाउ ऑल एक्सेस सारा दे दूंगा इसको, और मैंने जो ये अपनी रिकॉर्डिंग की थी इसको मैं सेलेक्ट करूंगा यहाँ से और मैं इसको फिर नेक्स्ट पे क्लिक करके ऐड कर दूंगा। तो ये मेरी जो रिकॉर्डिंग है वो ऐड हो रही है वी एन वीडियो एडिटर में। अभी ये सारी रिकॉर्डिंग देखिए मैंने जो अभी की थी पढ़ाने की, वो सारी रिकॉर्डिंग आ चुकी है मेरे सामने। देखिए पीडीएफ एडिटर और बाकी सारी चीज़ें जो मैंने की थी वो सारी की सारी मुझे दिखाई दे रही है यहाँ पे।
में आप कुछ पढ़ा रहे हो जैसे
ठीक है। तो ये वाली वीडियो को जब मुझे एडिट करना है, जो पार्ट मुझे काटना है, जहाँ पे मैंने कुछ गलत बोल दिया या फिर मुझे वो हिस्सा हटाना है, तो मैं क्या करूँगा, मुझे कुछ नहीं करना, इसको मैं इधर कर लेता हूँ थोड़ा। यहाँ पे देखो वी एन वीडियो एडिटर में आप एस पेन लेके एडिट कर सकते हो। आप एस पेन से जो भी पार्ट है जहाँ पे आपको हटाना वहाँ तक लेके जाओगे। ये जो लाइन है इसको उस हिस्से पे लेके जाना है जो आप हटाना चाहते हो, और उसके बाद में आपको उस हिस्से को स्प्लिट करना है। आप एक बार क्लिक करोगे और यहाँ पे आपके पास में नीचे देखिए कई ऑप्शन है, तो स्प्लिट का जो ऑप्शन है उस पर आप क्लिक करोगे, फिर दूसरा हिस्सा आपको ढूंढना है जहाँ तक आप हटाना चाहते हो, फिर से स्प्लिट दबाओगे तो अब देखिए बीच का हिस्सा ये अलग हो चुका है। अब इस बीच के हिस्से को मुझे डिलीट करना है तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और मैं डिलीट मार दूंगा, तो ये बीच का हिस्सा हट गया और देखिए डायरेक्टली वीडियो जो है
तो आप PDF editor and PDF reader जोड़ो, ये बहुत बढ़िया पीडीएफ आप बुक से पढ़ा रहे हो या।
तो इस तरीके से आप एडिट भी कर सकते हो। तीसरी चीज़ जो होगी, हमको थंबनेल बनाना होगा अपने youtube वीडियो के लिए, अपने क्लास के लिए, तो उसके लिए हम कैनवा काम में ले सकते हैं। मैंने कैनवा भी डाउनलोड की हुई, आप प्ले स्टोर पर जाके कैनवा ऐप डाउनलोड कर सकते हो और ये कैनवा ऐप ओपन करके आप जो चाहे वैसा थंबनेल बना सकते हो सैमसंग पेन की मदद से। तो अगर आपको वीडियो एडिटिंग पे और थंबनेल बनाने पे एक्स्ट्रा tutorial चाहिए तो मैं वो अलग से बना दूंगा, ये लंबी बहुत हो जाएगी वीडियो। ये तो था अपना फर्स्ट मेथड कि आप कैसे सैमसंग tablet को काम में लेके अपनी teaching videos बना सकते हो। सेकंड जो मेथड होगा उसमें बदलेगा कुछ नहीं ज़्यादा, सिर्फ जो माइक्रोफोन है, जो हम इनबिल्ट माइक्रोफोन काम में ले रहे थे जिसकी वजह से हमें नीचे झुकना पड़ रहा था, उसकी जगह हम एक्सटर्नल माइक्रोफोन इसमें अटैच कर लेंगे, बाकी सारा सिस्टम सेम रहेगा। तो एक्सटर्नल माइक्रोफोन में आप या तो ये वायरलेस माइक्रोफोन ऐसा अटैच करके और अपने यहाँ पे लगा सकते हो, जिससे आपको झुकना नहीं पड़ेगा क्योंकि माइक्रोफोन आपके पास आ जाएगा तो आपकी ऑडियो क्लियर रिकॉर्ड होगी। तो ये माइक्रोफोन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यूएसबी सी के भी माइक्रोफोन आते हैं, तो इसमें यूएसबी सी वाला लगेगा, तो यूएसबी सी वाला ही मंगाना पड़ेगा आपको, और वायर वाला भी मंगा सकते हो। मेरे ख्याल से वायरलेस ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि उसमें झंझट इतना रहता नहीं है वायर का। तो ये तो दो मेथड थे जिनसे आप teaching वीडियो बना सकते हो। तीसरा जो मेथड है वो एडवांस मेथड है, उसमें आपको ना सिर्फ tablet बल्कि कंप्यूटर भी काम में लेना होगा और कंप्यूटर के साथ में आपको कुछ सॉफ्टवेयर्स भी डाउनलोड करने होंगे ताकि आप अपने tablet की स्क्रीन को अपने कंप्यूटर में ट्रांसफर कर सको। और फिर कंप्यूटर से एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर आता है, ओपन ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर, उसकी मदद से रिकॉर्ड करके उसको या तो फिर youtube पर डाल सको या फिर उसको लाइव स्ट्रीम कर सको ओबीएस के थ्रू ही। तो वो थोड़ा टेक्निकल है और वो अधिकतर लोगों के काम का नहीं है, वो जो लोग ज़्यादा एडवांस वीडियो बनाना चाहते हैं उनके काम का है। तो इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, इस वीडियो में उसको मैं इंक्लूड नहीं करूंगा। इस वीडियो में मैंने ये दो सिंपल मेथड रखे हैं जिनको हर कोई अभी की अभी आप स्टार्ट कर सकते हो वीडियो बनाना। सिर्फ आपके हाथ में tablet है, कहीं भी बैठे हो आप आराम से बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। बस इस चीज़ का ध्यान रखना, अगर आप सिर्फ tablet से वीडियो बना रहे हो, इंटरनल माइक्रोफोन काम में ले रहे हो, तो पास में मुंह करके ही बोलना, तभी आपकी आवाज़ ठीक सुनाई देगी, नहीं तो गूंजेगी आवाज़, क्योंकि कमरे में गूंज बहुत होती है और वो बहुत बुरी लगती है। इसलिए इसके पास में मुंह रखना और फिर आप कुछ भी बोलना चाहते हो, कुछ भी पढ़ाना चाहते हो, आराम से पढ़ा सकते हो। ऐप्स मैंने आपको सारी बता दी, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो से आपकी मदद हुई होगी। अच्छी लगी लाइक जरूर कर देना और शेयर जरूर कर देना, क्योंकि आप लोगों के रिक्वेस्ट करने पे ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इस तरीके की वीडियो मैं इस चैनल पर बनाता नहीं हूँ, तो लाइक और शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है। Thank you very much for watching the video. कोई भी डाउट हो कमेंट करके पूछना। See you in the next video, तब तक के लिए जय सिया राम।